Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. The question says that find the HCF and LCM of 144, 180 and 192 by prime factorization method. Question में हमसे कह रहा है कि prime factorization method का यूज करके HCF और LCM फाइंड करिए। तीन नंबर्स हमें दिए हैं 144, 180 और 192। सबसे पहले हम अपने गिवन नंबर्स लिख लेते हैं। गिवन नंबर्स, हमें गिवन नंबर्स क्या है? 144, 180 और 192। सो हमें क्या मेथड बोला है? हमें बोला है prime factorization से हमें फाइंड करना है। तो हम इसके प्राइम फैक्टर्स करेंगे सबसे पहले। सो 144 के प्राइम फैक्टर्स क्या हो जाएंगे? 2 into 2 into 2 into 2 into 3 into 3, 2 to the 4 to the 8 to the 16, 3 the 48, 3 the 144। अब 180 के फैक्टर्स, 180 के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे? 2 into 2 into 3 into 3 into 5। अब 192 के अगर हम फैक्टर्स करें तो 192 के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे? 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 3। So ये 192 के फैक्टर्स हो जाएंगे। अब चलिए अब हम सबसे पहले HCF फाइंड करते हैं। HCF, तो HCF क्या होता है? HCF का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि वो नंबर जो तीनों में आ रहे हैं और इक्वल टाइम्स, या फिर मैं ऐसा कहूं कि तीनों में एक जो सेम नंबर आ रहे हों द लीस्ट टाइम, मतलब सबसे कम बार। तो अगर मैं 2 की बात करूं तो 2 दोनों में, तीनों में आ रहा है, एक बार तो आ रहा है, फिर यहाँ पर दूसरी बार भी आ रहा है, फिर अब नहीं आ रहा क्योंकि 180 में केवल दो बार 2 आ रहा है, तो फिर कॉमन फैक्टर नहीं निकल पाएगा। अब अगर मैं 3 की बात करूं तो 3 एक बार आ रहा है केवल, क्योंकि 192 में भी एक बार आ रहा है, फिर कॉमन फैक्टर नहीं निकल पाएगा। और किसी नंबर की बात करें तो 5, वो 192 में और 144 में नहीं है, तो HCF क्या हो जाएगा? 2 टू ज़ा 4 और 4 थ्री ज़ा 12। अब LCM, LCM का क्या मतलब होता है? लीस्ट कॉमन मल्टीपल, या मैं कहूं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स कोई भी नंबर जो अपीयर हो रहा है तीनों में से, सो वो आएगा LCM में मल्टीप्लिकेशन में। सो अगर मैं 2 की बात करूं तो देखिए 2 यहाँ पर कितनी बार आ रहा है? 4 बार आ रहा है। यहाँ पर कितनी बार आ रहा है? 2 बार आ रहा है। और 192 में कितनी बार आ रहा है? 6 बार आ रहा है। तो कॉमन मल्टीपल यानी कि ये जो 6 बार आ रहा है ये मल्टीपल है ना, 2 बार का और 4 बार का भी, तो इसको लिख लेंगे 2 into 2 into two into two into two into two. अब थ्री की बात करें तो थ्री यहाँ पर दो बार आ रहा है, यहाँ पर दो बार आ रहा है, लेकिन यहाँ पर केवल एक ही बार आ रहा है, तो हम कितनी बार लिखेंगे, दो बार लिखेंगे, थ्री इंटू थ्री। और फाइव तो केवल एक बार 180 में ही आ रहा है, तो फाइव को भी लिख लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, two into two into two into two into two into two into three into three into five, जो कि वैल्यू आ जाएगी हमारी टू एट एट ज़ीरो। तो हमारा फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा HCF and LCM of 144 comma 180 and 192 are 12 and 2880 respectively। यानी कि हमको ये HCF और LCM क्या मिला, 12 and 2880। I hope you understood the explanation.